पंडित दीनदयाल उपाध्याय की छप्पनवीं पुण्यतिथि पर उनकी जन्मस्थली धानक्या में स्मृति व्याख्यान कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने भी शिरकत की। इस दौरान उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा कि आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की पुण्य स्मृति में हम एक ऐसे व्यक्तित्व को याद कर रहे हैं, जिनके विचार भारत में बदलाव का बहुत बड़ा केंद्र बने हैं। गत दशक में देश में जो अकल्पनीय विकास हुआ है, जो अप्रत्याशित परिवर्तन हुए हैं, उनकी भावना के अनुरूप हुए हैं। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा कि महिला सशक्तिकरण पंडित दीनदयाल की सोच थी। सामाजिक क्रांति अंत्योदय तब तक नहीं आएगा जब तक माताओं बहनों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हर घर शौचालय जैसे क्रांतिकारी कदमों ने महिलाओं के जीवन में अभूतपूर्व सुधार किया है। देश के निर्माण में नीति निर्धार नीति निर्धारण में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए पिछले तीन दशक में बहुत प्रयास हुए, पर सफल नहीं हुए। वहीं नारी शक्ति वंदन अधिनियम ने इसे जमीनी हकीकत बनाया। आने वाले समय में भारत की लोकसभा में और हर विधानसभा में नारी शक्ति का एक तिहाई प्रतिनिधित्व होगा।
एक ऐसे व्यक्ति के जीवन को याद कर रहे हैं आज के दिन, जो बदलाव का भारत में बहुत बड़ा केंद्र बना है। Epicentre of epochal change Deendayal Upadhyay ji. उनका सोच, उनका विचार, उनका दर्शन आज जमीनी हकीकत है। पहले कल्पना थी। तीन दशक से एक बड़ी पीड़ा थी। कई बार प्रयास हुए पर सफल नहीं हुआ। और वो प्रयास था कि नीति निर्धारण में, देश और राज्य का भविष्य निर्माण करने में महिलाओं की भागीदारी कैसे बढ़े, कैसे लोकसभा और विधानसभाओं में उनको प्रतिनिधित्व मिले। आज ये हकीकत है। 20 और 21 सितंबर 2023 को लोकसभा और राज्यसभा में नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित हुआ। ये जमीनी हकीकत बनी। आप अंदाजा लगाइए आने वाले समय में, नजदीक भविष्य में, जब भारत की लोकसभा में, हर विधानसभा में नारी शक्ति का प्रतिनिधित्व है, एक तिहाई से ज्यादा होगा, क्योंकि एक तिहाई तो आरक्षित है, अनारक्षित में भी वो चुनाव लड़ सकते हैं।